जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ।
तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं, खान सर का वीडियो है तो मतलब पूरी डिटेल्स में हमें जानकारी मिलने ही वाली है। तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक जरूर देखना, आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं majorly right. Multiple independently targetable re entry vehicle, दोस्तों ये है एम आई आर वी और भारत ने इसका प्रशिक्षण करा है, नाम है अग्नि फाइव। क्या है अग्नि फाइव दोस्तों और क्यों अग्नि फाइव जरूरी है और अग्नि फाइव से क्यों चाइना का गला सूख गया है, पाकिस्तान हो गया है सुन और अमेरिका बिल्कुल दूरबीन लगा के भारत को देख रहा है कि ये भाई लोग कर क्या रहे हैं, आखिर इनका मैटर क्या है। दोस्तों जब हम बात करते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल आईसीबीएम की, तो आईसीबीएम एक किस्म का रॉकेट है, उसका एक वॉरहेड है और वो जाता है, ब्लास्ट करता है, खुसूसी हाइट पे वो ब्लास्ट करता है और वो डैमेज कॉज करता है। मैं बात कर रहा हूं न्यूक्लियर वेपन्स की। एमआईआरवी क्या है? एमआईआरवी ये है कि इसमें मल्टीपल इंडिपेंडेंट वॉरहेड्स हैं और ये री एंट्री व्हीकल है, यानी कि स्पेस में जाएगी तब जाके री एंट्री करेगी ना। और मल्टीपल इंडिपेंडेंट यानी कि एक आप मिसाइल या एक आप रॉकेट फायर करेंगे, अग्नि फाइव आप एक बार फायर करेंगे तो ऊपर जाके खास हाइट में ये मिसाइल टूट जाएगी और इसके बनेंगे पांच हिस्से, यानी कि पांच अलग-अलग मिसाइल, और वो पांच अलग-अलग मिसाइल जिसके ऊपर एक न्यूक्लियर वॉरहेड लगा है, एक एटमी वॉरहेड लगा है, वो अलग-अलग दुश्मन के शहरों की ओर जा सकती है। ये जो टेक्नोलॉजी है अब ये भारत के पास आई है, इसका सफल प्रशिक्षण डीआरडीओ ने कर दिया है। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद डीआरडीओ को। इसके पहले ये जो टेक्नोलॉजी थी ये चीन के पास थी, अमेरिका के पास थी, रूस के पास थी, फ्रांस के पास थी, यूके के पास थी, लेकिन भारत के पास ये टेक्नोलॉजी दोस्तों नहीं थी। अब भारत के पास ये टेक्नोलॉजी हो गई है। दोस्तों भारत क्लेम करता है कि अग्नि फाइव का जो रेंज है वो है पांच से लेकर आठ हजार किलोमीटर, जो कि एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का रेंज होना भी चाहिए। चाइना कह रहा है कि भारत झूठ बोल रहा है। चाइना कह रहा है कि भाई तुम गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हो और हमारे टेस्ट्स के मुताबिक ये जो मिसाइल है इसका रेंज तकरीबन तेरह हजार किलोमीटर का है, ऐसा चाइना कह रहा है। चाइना ऐसा क्यों कह रहा है दोस्तों? क्या चाइना सच कह रहा है, चाइना झूठ कह रहा है? इसके अंदर भी एक इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की बात है। अब मैं आपको बता रहा हूं चाइना ऐसा क्यों कह रहा है। हो सकता है उसका हो, हो सकता है ना हो। मैं आपको एक और बात बता देता हूं, कोई भी ये जो मीडिया में खबर फैल रही है ना, कोई आपको सच्ची खबर नहीं देगा। डीआरडीओ आपको कभी नहीं बता, आपको यह बता देगा कि मिसाइल का रेंज क्या है, वो भी न्यूक्लियर मिसाइल।
कल तो लोग ब्लूप्रिंट मांगेंगे, भाई साहब जब इतना बताते हैं ब्लूप्रिंट दे दो, हम भी घर में बता दें बेसमेंट में अपने। ऐसा नहीं होता। बेसिकली क्या है कि दीज थिंग्स आर, ये बिल्कुल एक टेंटेटिव टाइप का मामला आपको दे देते हैं क्योंकि मीडिया पूछती है तो टेंटेटिव दे दिया। दैट डज नॉट मीन जो डीआरडीओ ने बोला है वो एक्यूरेट है। यह भी हो सकता है जो चाइना कह रहा है वो सच है। लेकिन अब मैं आपको बताऊंगा चाइना क्यों बार बार रिपीट कर रहा है कि अग्नि फाइव का जो रेंज है जो भारत ने बताया है वो गलत है और एक्चुअली इसका कहीं ज्यादा है। ऐसा क्यों कह रहा है चाइना? दोस्तों ऐसा है कि 12,000 किलोमीटर चाइना को स्ट्राइक करने के लिए हमें 12,000 किलोमीटर नहीं चाहिए। जो हमारा 5 से 8 है that is good enough for China. China का हर एरिया कवर हो जाता है, आराम से मोहब्बत से कवर हो जाता है और बटन दबाते ही चाइना के 5 शहरों को एक साथ हम गुड नाइट बोल सकते हैं। लेकिन भारत और चीन की दुश्मनी है और यह तो अमेरिका और यूरोप के लिए अच्छी बात है अगर भारत और चीन लड़ें, और चीन भी चाहता है भारत से लड़े। भारत फिर जवाब देता है चीन को जब चीन अपनी औकात से बाहर निकल जाता है। भारत कहता है हम शांतिप्रिय हैं लेकिन मार मार के तुम्हें भी दुम्बा बना देंगे जैसे तुम्हारे लड़के पाकिस्तान को हमने मार मार के दुम्बा बनाया था। Having said that, the problem here is different ladies and gentleman. यहां पे प्रॉब्लम यह है कि भाई जो चाइना है ये क्यों 13,000 कह रहा है? कौन सा ऐसा देश है, कौन सा ऐसा कॉन्टिनेंट है जो कि बहुत दूर है? वो है नॉर्थ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका में है कनाडा, नॉर्थ अमेरिका में है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ये बेसिकली वेस्टर्न यूरोप की बात कर रहे हैं, ये बेसिकली अमेरिका की बात कर रहे हैं और चाइना वाले ये सब बातें कर रहे हैं कि देखो इस मिसाइल से सिर्फ चाइना को खतरा नहीं है, हम आपको बता रहे हैं इसका ये रेंज है, इससे आपको भी खतरा है। तो आप भारत को जो ताली बजा के बोलते हो ना यार भारत ने बड़ा तीर मार दिया, एमआईआरवी बना दिया, अग्नि फाइव बना दिया, नहीं, ये आपके लिए खतरा है। इसीलिए चाइना ये बार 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 कह रहा है। चाइना को क्या फर्क पड़ता है, वो 13,000 का हो 20,000 का हो, उससे चीन को क्या फर्क पड़ रहा है? चीन को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि चीन तो 5,000 में ही चीन पस्त हो जाएगा। जब आप फायर करेंगे 5 से लेकर 8,000 का जो क्लेम्ड रेंज है जो भारत कहता है उसमें चीन आउट है, उसमें चीन गुड नाइट करता है। लेकिन अगर चीन गुड नाइट उसमें कह देगा तो चीन को क्या फर्क पड़ रहा है? चीन को इसलिए फर्क पड़ रहा है क्योंकि चीन जो है वेस्टर्न कंट्रीज को बताना चाहता है कि आज की तारीख में आप भारत को दोस्त समझ रहे हो ना, कल अगर भारत दुश्मन हो गया तो यही अग्नि फाइव वॉशिंगटन में गिरेगा। ये चीन इनडायरेक्टली बताने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। चोंगकिंग, चेंगडू, शंघाई, बीजिंग, गुंजाओ, ये बड़े नाम हैं, बड़े शहर हैं जहां से चाइना की इकोनॉमी चलती है। सिर्फ इनसे नहीं चलती दोस्तों, और भी ऐसे शहर हैं जिससे चाइना की इकोनॉमी चलती है। अपने आप में शंघाई को देख लीजिए, शंघाई की जीडीपी कई देशों से आगे है। एक, एक शहर की जीडीपी कई देशों से आगे है।
तो ये चाइना के नर्व सेंटर्स हैं और सारे के सारे ये जितने भी एरियाज हैं सब चाइना के ईस्ट या फिर साउथ ईस्ट में है। आप समझ गए दोस्तों, चाइना का मैप देखेंगे आपको पता लगेगा कि major populated areas of China are east and south east. China के वेस्ट में ना के बराबर कुछ है, वेस्ट के बीच में एक बहुत बड़ा गोला बना है गोबी डेजर्ट का, वहां पे कुत्ता नहीं भौंकता, वहां पे कोई नहीं है, कुत्ता वैसे भी चाइना में नहीं भौंकता है, सब खा चुके हैं लोग। लेकिन जो मेजर चाइना का पॉपुलेशन चंक है, जो चाइना के मेजर शहर हैं, वो आपको मिलेंगे उसके पूर्वी ओर या दक्षिण पूर्वी ओर। और चाइना को पता है कि अग्नि फाइव अगर फायर होगी तो ये हमारे टारगेट्स हैं। जहां तक पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान के लिए दोस्तों अग्नि फाइव की आवश्यकता नहीं है, पाकिस्तान बिलांद भर का है। लेकिन अगर पाकिस्तान को कभी गुड नाइट बोलना हुआ तो रावलपिंडी, इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, हैदराबाद, सिंध, ये पांच पॉसिबल टारगेट्स हो सकते हैं अग्नि फाइव के, हो सकते हैं मैं कह रहा हूं। पूरे पूरे शहर, एक बटन दबाया पूरे के पूरे शहर तबाह, कहानी खत्म। भगवान ना करे कभी ऐसा हो, भगवान ना करे हम कभी ऐसी बात भी करें। ये तो टेस्ट हुआ है इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि ये ये कैपेबिलिटीज हैं, लेकिन इंडियंस कभी ऐसी बात नहीं करते कि हम मिसाइल मार देंगे, बम मार देंगे। हम लोग कभी ये जाहिल पाकिस्तानियों को हमने काम सौंप रखा है कि बेटा तुम गीदड़ भपकियां दो, तुम बकवास करो। अच्छा, भारत यहां से एमआईआरवी लॉन्च करता है, टेस्ट करता है अपना, राइट। दूसरी तरफ चाइना के जो स्पाई वेसल्स हैं, जिसको चाइना कहता है कि सर्वे के जहाज हैं, ये ये घूम रहे हैं मालदीव्स के आसपास। इनके स्कैनर गुर्र, रेडार, इनके स्कैनर, इनके प्रोब्स, सैटेलाइट से अपलिंक, हर चीज देख रहा है कि भाई सही में बताओ इसकी कैपेबिलिटी क्या है। आपको पता है वो मिसाइल फायर हुई, वो मिसाइल अपने डेजिग्नेटेड टारगेट में गिरी, एक एक चीज चाइना ने मैप करी होगी, एक एक चीज चाइना ने स्टडी करी होगी और अगले तीन साल तक इसी को स्टडी करते रहेंगे। वो कैसे चली, कहां चली, कैसे उसके पांच मिसाइल निकले, किस तरीके से re entry, each and everything China will study. और ये जो स्पाई वेसल भेजा है ये इसी के लिए भेजा है चाइना ने, ऐसे ही मौकों के लिए कि पता लग जाए भारत क्या क्या काम कर रहा है। यहां पे दोस्तों चाइना का एक बार और गला सूख गया। हम बोल रहा ना मोदी जी का हैट्रिक, मोदी जी का हैट्रिक, क्या है मोदी जी का हैट्रिक? मोदी जी का हैट्रिक है एक तो INS Jatayu, INS Jatayu जो मैंने पिछले मेजरली राइट में आपको बताया था, यानी कि मालदीव्स के बिल्कुल ऊपर भारत ने एक नेवल बेस बना दिया। अब चाइना जो ऊपर देख रहा था, ऊपर से नीचे भारत देख रहा है उसको, हाँ भाई बोल, क्या बोल रहा है बोल। एक तो वो हो गया। दूसरा हमने आपको अग्नि फाइव के बारे में बताया अभी, एमआईआरवी री एंट्री व्हीकल, एक मिसाइल के अंदर पांच मिसाइल, एक के साथ पांच फ्री, पांच शहर गायब। तीसरी चीज जो हमने दो दिन पहले कवर करी थी, जो प्रधानमंत्री पहुंचे थे अरुणाचल प्रदेश, और दोस्तों तवांग का जो सेला टनल है ना, उसका फीता काट दिया। यानी कि बारिश हो, तूफान चले, दस फुट बर्फ गिरे, कोई फर्क नहीं पड़ता, इंडियन आर्मी बॉर्डर पहुंच ही जाएगी। आज तक नहीं पहुंच पा रही थी इंडियन आर्मी बॉर्डर पर, बड़ी मुश्किल से दोस्तों। और हमें कमेंट करना पड़ेगा टनल बनाने वालों को, हमें बीआरओ को कमेंट करना पड़ेगा, और भी जो कंपनीज हैं उनको भी हमें एक बार सल्यूट करना जरूरी है। ऐसे एरिया में हाई अल्टीट्यूड में उन्होंने टनल बना दिया। अच्छा, मोदी जी गए, मोदी जी ने फोटो वोटो खींची, मोदी जी ने ट्वीट करा उसके बारे में, सब वेव वेव करा, सबको शाबाशी दी, बेटा वेल डन, आगे काम पे लग जाइए। यहां पे चाइना का गला सूख गया। चाइना कहता है यार ये बार बार एक हफ्ते के अंदर हैट्रिक कैसे ले लिया। मैं फिर से आपको बताता हूं, INS Jatayu चार पांच दिन पहले, राइट, तीन दिन पहले सेला टनल तवांग में, और अब तीसरा अग्नि फाइव। और उन्होंने बिल्कुल ऑब्जेक्शन रेज कर दिया है, भारत को ऑब्जेक्ट करा है कि अरुणाचल में भारत के पीएम कैसे जा सकते हैं। मैंने आपको बताया ना चाइना क्या करता है, चाइना समझता है दोस्तों, मैं आपको वेरी इंटरेस्टिंग, चाइना अरुणाचल को साउथ टिबेट बोलता है। वो कहता है कि पूरा का पूरा अरुणाचल, पूरा का पूरा लद्दाख, उत्तराखंड के कुछ एरिया, हिमाचल के कुछ एरिया, सिक्किम को, ये सब चीन है, ये इंडिया है ही नहीं। तो अगर ये सब चीन है तो भारत का प्रधानमंत्री कैसे जा सकता है फिर Arunachal Pradesh? No, very bad. तो चीन ने बोला कि साहब हम कंडेम करते हैं, ये बहुत गलत है, भारत का प्रधानमंत्री मोदी कैसे जा सकता है अरुणाचल प्रदेश, वो तो चाइना के एरिया। तो भारत ने बोला देखो यार, हर कुत्ते बिल्ली के मुंह तो हम लगते नहीं है, ठीक है ना, तुम बोलते रहो, तुम्हें जो बकवास करनी है, हमें जो करना था हमने कर दिया। तो भारत ने कुछ नहीं बोला, बस ऐसी एक ऐसी गुनगुना टाइप का उनको कोई रिस्पॉन्स देकर रफा दफा करा। जब भी कोई जाता है ये चीखते हैं। तो दोस्तों मेरी आपसे आज रिक्वेस्ट है, आप अक्सर मुझसे पूछते हैं कि हम देश के लिए क्या कर सकते हैं, ठीक है, अगली बार छुट्टी मनाने के लिए अरुणाचल प्रदेश जाइएगा, वहां पे सेल्फी डालिए, वहां का वीडियो बनाइए, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूं, आप अरुणाचल जाइए, बड़ी सुंदर बड़ी खूबसूरत जगह है, जन्नत है बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश। आप अरुणाचल जाइए और आपके जाने से आप वहां पे होटल में रहेंगे, आप वहां पे टैक्सी लेंगे, आप घूमेंगे, आप परिवार के साथ वहां पे एंजॉय करेंगे, और जब जब आप जाएंगे तब तब चीन की जलेगी।
सो थैंक यू दोस्तों, वीडियो को यहाँ तक देखें। बाकी हमें तो बहुत पसंद आया वीडियो, आपको कैसी लगी ये comment में लिखकर आप जरूर बताएगा। फिलहाल दोस्तों आपसे विदाई ले रहे हैं, लेकिन मिलते हैं और एक नई वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।